ओम शक्ति जो भाव में क्रियेट होता है, रचना होता है, वो करम का इसाब बन जाता है एक पांच इंद्रियों से जो भी अन्गों में आता है, समझें, आपसे मैं पूछता हूँ, हम सब को बाबा मिला, एक करम है या करम का फ़ल है करम का फ़ल, आप बोजन काते हैं, वो करम है या करम का फ़ल है करम का फ़ल, किसी को बोजन काने के लिए ही नहीं होता, वैसा उसका जीवन में संकट आ जाता है वो करम है या करम फ़ल है, करम फ़ल, आपको किसी ने गाली दिया, वो करम है या करम का फ़ल है आपने किसी को आपने कुछ दोश देखा, वो करम है या करम का फ़ल है, करम जो अंदर intention में record हो जाता है, जो किसी को मालूम नहीं होता है, समझो, आपको किसी से कुछ काम करा ना था, आपने प्यार से बोला कि काम करो रहा है, वो नहीं कर रहा है, वो नहीं कर रहा है, ये करम का फ़ल है, result. आपने उस पर क्रोधित हो करके, या कुछ फोर्स दाल करके काम करा है, आपने समझा, वो काम कर देगा, हाँ, वो काम कर देगा, लेकिन अंदर एक भावना बेच जाता है, देखा ना, मैंने अगर क्रोध नहीं किया, तो काम नहीं होता था, तो आपके intention strong हो गई, देखा ना, आप इतना प्यार से बोला, वो काम नहीं किया, आपने जोर शोर मचा कर बोला, तो वो काम कर दिया, तो आपने समझा की काम हो गया, बने इस तूर रूप से काम हो जाता है, लेकिन अंदर करमा का बीच strong हो जाता है, इसी को करम का बंदन केहते हैं, देखो, किसी में दान कर मैं आपको एक मुदाहरण के तोड़ पर समझाता हूँ दो विक्तिते एक मंदिर बनाने में उसने हजार रुप्या दान किया और अंदर भावना क्रेट किया है बगवान अगर मेरे पास बहुत दंध होता तो मैं आपके इस मंदिर बनाने के सेमा में लाक रुप्या लगाता था बले वो हजार रुप्या दाला है लेकिन भावना क्याता कि मुझे और भी देना है ये बावना कि एक मेर कोई एक बड़ा आदमी उसने लाक रुप्या डोनेट किया वो डोनेट करते ही सभी उसका नाम प्लेट्स नेम प्लेट्स वगेरा उदर इदर मंदिर के तरफ लगा के प्रेसमीड लिया और सभी ने उसको सन्मान किया सबी ने उसको फोटोग्राफ लिया, सब तरह से उसको सदकार किया और उसका जो चपरासी होते हैं न, पताएं न, चपरासी, जो ओफिस में होता है, उसका चपरासी और भी उन कहते हैं, वो आकर के, बताया, साथ, मैं इतने साल से देख रहा था आप कभी भी किसी के लिए एक चाय भी नहीं मंगवाया, इतना कंजूसी समझा, लेकिन आप बहुत बड़े दिलवाला है साथ, आपने एक लाक रुपया मंदिर बनाने में दे दिया है, तो वो मेर बोलते हैं, तुने क्या पता है, मेरे भूपर मालों का प्रशर के कारण में ये लाक रुपया दिया, अगर मेरे कंट्रोल में होता तो मैं सौ रुपया भी नहीं देता, बाव, बाव, इसका नतीजा क्या होता है, वो बले अभी जो लाक रुपया दिया है, उसका प्रटेक्श फल्तों उसको मिल गया, सबी उसको मंदिर जाता है, तो ये मंदिर इसन बनाया, बगवान के नाम के ज्यादा उस बाई का नाम जबता है, तो प्रंत्यक्षि फल तो हो गया, स्टूल रूप का करम, स्टूल रूप में फल आ गया, लेकिन सुक्षिन में क्या अभी प्राई क्रेट किया, क्या भाव क्रेट किया, मेरे कंट्रोल में, अगर देने का प रिजर्ट नतीजा अगले जनों में क्या होता है उनके पास बहुत सुविता होता है उनके पास सब तरके भी कमफर्ट होता है पैसा भी होता है लेकिन वो पुन्य कार्म में हाथ लगाने जैसा मौका उसको कभी नहीं मिलता है उसका पैसा कभी भी स्रेश्क करम में नहीं जात इसलिए बाबा कितना सुन्दर सिश्टम हमको लेके आ गया किसी वो भी पता नहीं चलता है कौम क्या बंडारी में दावला है है ना है ना इसके ये बाबा कितना सुन्दर बात केते हैं बच्चे मैंने दिया ये संकल्प भी अगर दान कर दिया तो आपका पुणिक का कराम जमा पहुचा